Hello friends, welcome to HiFi study. दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कमेंट्स करते हैं कि सर आखिर हम ctet की तैयारी इस टाइम दिसंबर में अपना लेकर के उस हिसाब से तैयारी करें या फिर ctet जुलाई के हिसाब से हम लोग तैयारी करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न बना हुआ है कि ctet आपका जुलाई में आएगा या फिर आपका दिसंबर में आएगा। तो देखिए सबसे पहले आज इन्हीं बिंदुओं पे हम लोग बात करेंगे और यहाँ पे आपको ये भी, आपको जो मैं यहाँ पर बिंदु पे बात करूँगा इससे आप एक आइडिया लगा सकते हो कि हमारा जो ctet है वो दिसंबर में आएगा या फिर जुलाई में आएगा। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर दोस्तों, जब आपका कोविड था, है ना, जब आपका कोविड था तो कोविड में क्या था, कोविड के पहले जो ctet है कितनी बार होता था ये चीज़ें आपको पता है। कोविड के पहले ctet जो था वो दो बार होता था, है ना, होता था नहीं होता था, होता था। और कोविड जब आया उसके बाद दो ईयर में ctet बहुत मुश्किल से एक बार हो पाया, है ना। ctet बहुत मुश्किल से कितनी बार हो पाया, एक बार हो पाया। और अभी तक उनका जो मैनेजमेंट है वो ख़राब चल रहा है, यानी कि वो अपना मैनेजमेंट जो है वो सही नहीं कर पाए। चीज़ें जब एक बार ख़राब हो जाती हैं तो यहाँ पे मैनेजमेंट कर पाना उतना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अब यहाँ पर बात करेंगे कि जो सितम, जो आपका ctet 2022 हुआ था उसका नोटिस जो है वो आपको लगभग सितंबर में देखने को मिल गया था, सितंबर में आपको पता चल गया था। दूसरी बात यहाँ पर करेंगे, जो आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था वो 31 अक्टूबर से आपके एप्लीकेशन जो है वो स्टार्ट हो गया था ctet 2022 का, और उसका जो लास्ट था वो 24 नवंबर 2022 था। 31 तारीख से स्टार्ट हुआ था, 24 नवंबर 2022 तक हमारे जो फॉर्म है वो भरे गए थे, है ना, फॉर्म जो है वो भरे गए थे। उसके बाद सीबीटी जो टेस्ट हुआ था, मतलब जो हमारा एग्जाम होना था वो 28 से स्टार्ट हुआ और था 7 फरवरी 2023 तक चला था। ये कब चला था? ये हमारा परीक्षा चला था, ठीक है, परीक्षा चला था। और आंसर की जो है वो आपको पता है, यहाँ पर आंसर की 7 को जो हमारा परीक्षा खत्म हुआ उसके बाद 14 को, यानी कि 4 3 7, यानी 7वें दिन जो है वो आपको आंसर की जो है वो देखने को मिल गई थी। बाकी रिजल्ट की बात करें तो जब आंसर की 14 को आ गया तो 14 14 और 14 4 3 7, यानी लगभग 17वें से और 18वें दिन जो है हमारा रिजल्ट जो है वो देखने को मिल गया था, है ना। यानी चीजें जो है आपको पता है इस बार बहुत जल्दी जल्दी हुई हैं। ctet वेल एक्टिव है आपको पता है, और यहाँ पे एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हो गया था। और एप्लीकेशन स्टार्ट कब हुआ था? 31/10/2022 को स्टार्ट हुआ था और 24/11/2022 तक चला था। आप ctet की बात करेंगे यहाँ पर दिसंबर में होगा या फिर जुलाई में होगा, तो ctet इस बार चाहेगा कि उसके वो जो है आ, अपना जो CTET है वो जुलाई में भी कंडक्ट करा पाए, ये बिल्कुल CTET चाहेगा। तो अगर CTET जो है चाहता है कि हम जो अपना एग्ज़ाम है वो हम जुलाई में कंडक्ट कराएंगे, तो उसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा। इस बार क्या चल रहा है, मार्च चल रहा है, तो मार्च बेसिकली आपको पता है ख़त्म होने की कगार पे है या ख़त्म होने की हो, होने वाला ही है, समझ लीजिए, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर ये करेंगे कि अगर आपका पेपर जुलाई में होना होगा, जी हाँ, अगर आपका पेपर जुलाई में होना होगा तो ये मान के चलिए अप्रैल के लास्ट में जो है वो आपको नोटिस एक जो है CTET की तरफ से कोई ना कोई एक न्यू नोटिस जो है वो देखने को मिल जाएगी। बाकी यहाँ पर बात करेंगे, आपको पता है यहाँ पर कि 24/11/2022 को यहाँ पर यानी 24 नवंबर को लास्ट डेट था एप्लीकेशन फॉर्म भरने का, और then उसके एक महीने बाद जस्ट 28 तारीख को जो है पेपर स्टार्ट हो गया था, यानी बीच में एक महीने का टाइम लग, लगा था इस बार CTET को। तो अगर यहाँ पर बात करेंगे, अगर इनको जुलाई के लास्ट में भी मान लीजिए अगर इनको 28 जुलाई तक, अगर 28 जुलाई में सेम डेट लेके के चलते हैं हम लोग यहाँ पर, अगर मान लीजिए इनको 28 जुलाई से पेपर अगर इनको स्टार्ट करना है तो इनको फॉर्म कब तक भरना पड़ेगा? तो फॉर्म आपको पता है जब यहाँ पर इन्होंने 28 को जब यहाँ पर इन्होंने स्टार्ट किया था तो उसके एक महीने दो महीने पहले दो महीने पहले यहाँ पर अक्टूबर में इन्होंने फॉर्म जो है वो स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। क्या किया था इन्होंने, फॉर्म जो है वो स्टार्ट कर दिया था। तो इस बार हम कह सकते हैं कि अगर मई में ये लोग फॉर्म भरना स्टार्ट करवाएंगे, मई में ये लोग फॉर्म भरना स्टार्ट करवाएंगे, कहने का मतलब है चौबीस अप्रैल तक, या सॉरी आप मान लीजिए इकतीस तक भरवाते हैं, इकतीस अप्रैल के बाद, या शुरुआती मई मान लेते हैं हम लोग। यहाँ पर अगर शुरुआती मई में जो है अगर ये फॉर्म अपना स्टार्ट करवा देते हैं और जून के शुरुआती महीने तक अगर इनका फॉर्म जाता है तो ये मान के चलिए उधर एक महीने का टाइम लेकर के और ये आप लोग परीक्षा जो है वो जुलाई में कंडक्ट करा देंगे। बट इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी यहाँ पर है कि अप्रैल में हमें कोई नई notification देखने को मिल जाएगी और आपका यहाँ पे मई में जो है वो फॉर्म जो है वो आपके स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगर जुलाई में आपका ctet 2023 होता है तो ये मान के चलिए ये दो महीने जो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। अप्रैल का लास्ट महीना और मई वाला महीना जो है ये बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ पे अगर आपको notification देखने को मिलता है तो बेसिकली आपको पता है यहाँ पर ctet 2023 जो है वो कंडक्ट कराने की पूरी की पूरी उम्मीद है, है ना। अगर आपको इन दो महीनों में कुछ भी देखने को नहीं मिलता है तो ये CTET जो है आपको पता है कि कन्फर्म है फिर दिसंबर में ही जाएगा, कंफर्म है कि दिसंबर में ही जाएगा। अब बात आती है 2022 के ctet के सर्टिफिकेट के बारे में। तो सर्टिफिकेट से रिलेटेड अगर बात करेंगे यहाँ पर, तो सर्टिफिकेट 2022 वाला जो है वो अप्रैल के लास्ट में जो है वो देखने को मिल जाएगा आपको डिजी लॉकर एप्लीकेशन पे, है ना। डिजी लॉकर एप्लीकेशन पे जो है वो आ, आ, जो है अप्रैल के लास्ट में जो है वो देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर बात करेंगे ctet 2023 जो है जुलाई, इस बार ctet सोच रहा है कि हम यहाँ पर आ, जो हमारा रेगुलर वाला चांस था, जो मतलब हम लोग एक साल में दो बार ctet को कंडक्ट कराते थे, तो इस बार भी हम दो बार कंडक्ट कराएँ। इसी वजह से यहाँ पे आपको पता है सारी चीज़ें जो है फास्ट होती चली गई हैं। रिजल्ट भी देख लीजिए कितनी जल्दी आ गया, आंसर की भी कितनी जल्दी आ गया था, सीबीटी टेस्ट हुआ, उसके बाद एक महीने बाद ही तुरंत यानी कि जो सीबीटी है वो होने लगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो स्टार्ट हो गया था, यानी परीक्षा आपकी स्टार्ट हो गई। तो, तो इस बार जो ctet है वो देखने को आपको मिलेगा। अगर आपका जुलाई में होना होगा तो कंफर्म है मेरे दोस्तों अप्रैल में आपको एक notification देखने को मिलेगा और मई में जो है वो आपके फॉर्म जो है वो भरना स्टार्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल आता है दोस्तों कि तैयारी आप लोग करें या फिर ना करें। सबसे ज़्यादा सवाल यहाँ पर यही आता है कि तैयारी करें या फिर ना करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों ने कोर्स खरीद रखा है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग कोर्स खरीदिए जा करके, ठीक है। अगर आप लोगों ने कोर्स खरीद रखा है तो बेसिकली आप लोग तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तैयारी आप करते रहेंगे तो आपको ये फायदा होगा कि अगर जुलाई इस बार आप लोगों का चांस था और अगर आपने ये चांस खो दिया है, यानी ctet में आप क्लियर नहीं हुआ है आपका, तो तैयारी आप लोग करते रहिए। ये मानिए आपको डबल तैयारी की जरूरत है अगर इस बार क्लियर नहीं हुआ है तो। तो अगर आप तैयारी करते रहेंगे बराबर तो जुलाई में अगर नहीं भी होता है तो आपकी दिसंबर और मजबूत तैयारी हो जाएगी और आप अच्छे नंबरों से ctet क्लियर करेंगे, ठीक है, और अच्छे नंबरों से क्लियर करेंगे। तो तैयारी आप बेहतरीन तरीके से अपनी स्टार्ट कर दीजिए और इधर आप तैयारी धीरे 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 मतलब स्टार्ट कर दीजिए। अगर आपकी तैयारी स्टार्ट रहेगी तो अगर आपको अप्रैल में जो है अगर notification देखने को मिलता है कि हाँ ctet जुलाई में कराया जाएगा, तो कंफर्म है दोस्तों आपकी तैयारी और बेहतरीन वहां से आप बढ़ा देंगे, तो आपका ctet जो है वो हंड्रेड परसेंट आपका जुलाई वाला जो ctet है वो क्लियर हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। बस आप तैयारी अच्छे से करते रहिए और ज़्यादातर चांसेस जो यही बन रहा है कि हाँ हो सकता है जुलाई में हो, और जुलाई में होने के अगर चांस पूरे के पूरे बन जाएंगे तो अप्रैल में जो है लास्ट में आपको notification जो है वो देखने को मिल जाएगा और अप्रैल के लास्ट में ही आपको डिजी लॉकर पे भी जो है, ठीक है, डिजी लॉकर पे भी जो है आपके जो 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 भी साथी पास हो चुके हैं उनका सर्टिफिकेट और मार्कशीट वगैरह जो है वो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो I hope video आपके समझ में आई होगी और काफ़ी सारे आपके डाउट जो है वो क्लियर होंगे होंगे। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, बाकी उसकी रिप्लाई करने की पूरी की पूरी कोशिश करूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम।